कुछ ऐसी चीजों को हम लोग सीखते हैं, जो हमारी जिन्दगी में एक बदलाओ लेकर आए, तो बहुत special दीन हमारा होता है, और आज का जो हमारा ये दिन है, ये और भी बहुत special है, क्योंकि आज जो हमारे वीच में speaker हैं, वो speaker बहुत special है, और आज से कुछ समय पहले, मैंने YouTube पर इनके कुछ videos मैंने देखे थे और जब मैं उस videos को देख रहा था तो उस समय मैं सोच भी नहीं पा रहा था कि मेरे life में कभी ऐसा समय आएगा कि मैं उन्हें host कर पाऊंगा लेकिन एक बार सोच आई हमने आपको कई बार सिखाया कई बार आपको बताया हम ऐसे business में है जिस business में हमारा जो concept होता है हम यह सोचते हैं कि बात करके देख लेते हैं पूछ के देख लेते हैं पूछने में क्या जाता है और इसी करम में sir को मैंने call किया sir हमारे साथ हमारी मतलब बच्चों से connected है और बहुत ज्यादा मैं इनके बारे में नहीं जानता हूँ मैंसे पितना जानता हूँ कि student की counseling करते हैं और counseling करके मतलब एक सही दिसा में लोगों को ले जाने के लिए प्रेडित करते हैं और कम सब्द में अगर कहें तो राष्ट के निर्मान में अपना बहुत मुल्ले योगदान देते हैं और DAV school मुकामा में हमारे दो बच्चे हैं वो पड़ते हैं और सर एक बार counseling के लिए DAV school आये थे और वहीं से connection बनी थी थोई बहुत बातचीत हुई सर से और सर ने काफी सहज सोभाव के सर हैं कि हो सकता है कि सर का नाम आज पहली बार आपने सुना होगा आपके पास जो program का जो sticker जो poster आपके पास गया उसमें जो नाम आपने सुना ये साइद आपने पहली बार सुना होगा लेकिन एक बात अपने अनुगों से आपको याद दिलन आपको बता देना चाहता हूँ, एक प्रॉमिस आपसे करता हूँ, कि आज के इस सेशन को अगर सही तरीके से mentally, physically आप अगर प्रोग्राम के साथ और main screen से जुड़े हुए और सरकी बातों को आप अगर सुनेंगे, तो एक बात मैं दावे के साथ कर सकता हूँ, कि पूरी जिंदगी इस नाम को आप भूल नहीं पाएंगे, तो चलिए, देर ना करते हुए, हमारे बीच एक बेहतरीन टॉपिक को लेकर, और वो टॉपिक है हमारा think and grow, सोचिए और आगे बढ़िए, सोचिए और अमीर बनिए, और ये टॉपिक इतना बड़ा टॉपिक है, और हम लोग जानते हैं कि हमारे सोच का, हमारी जिंदगी में कितना बड़ा impact होता है, कितना बड़ा असर होता है, और आज हमारे mind की programming करने के लिए, हमारे mind की conditioning करने के लिए, हमारे बीच मनुकूल सर उपस्तित हैं, तो देर न करते हुए, मैं एक जोड़दार तालियों के साथ कॉल करना चाहूंगा, मनुकूल सर, सर आप को होस्ट हैं, और आप unmute हो सकते हैं, और हम सभी लोग आपका तहे दिल से स्वागत करते हैं, वेलकम करते हैं, तो सर आप unmute हो सकते हैं, और माइक आपके hand over करता हूं, सर. समस्कार, मेरी आवाज आ रही है, मेरी आवाज आ रही है सबको, बिलकुल सर, आपकी आवाज आ रही है सर, धन्यवाद, सो मैं पहले आपका धन्यवाद करूं कि आपने मुझे मुझे मौका दिया इस एक प्लेटफॉर्म पे बात करने का, वैसे मैं अपने बारे में बहु introduction खतम करूंगा मैं पिछले 30 सालों से मार्केटिंग में हो और पिछले 10 सालों से मैं अपनी मार्केटिंग में हो इसके पहले 20 साल मैंने pharmaceutical sales and marketing में काम किया है और मैं sales representative से लेके managing director तक रहा हूँ उसके बाद मेरी मां का दिहान्त हो गया and suddenly I felt कि something कुछ गड़बड है मेरी सोच में कुछ ने कुछ मुझे message मिला and ultimately I changed my life और फिर मैंने किताबों को लिखना सुरू किया और बच्चों के साथ मैंने training की फिर professionals की training की and ultimately आज मैं आपके सामने हैं आपने ठीक कहा कि सोच एक बहुत बड़ी चीज है thought is a very big thing in life एक idea thought से बनती है और वो idea सारी जिंदगी को बदल डालती है जैसे आप जिस profession में है यह केवल सोच का ही खेल है अगर मैं बोलूं कि आज एक बच्चे को ग्रूम करना हो या एक business को ग्रूम करना हो तो बिना सोच के हम एक कदम आगे नहीं बढ़ सकते हैं लेकिन सबसे बड़ी problem है क्या हम सोचते हैं एक बार एलबर्ट सविटजर ने जो नोबल प्राइज विनर है उनसे किसे ने पूछा कि इस पूरे प्रिथवी का सबसे बड़ा problem क्या है मनुष्य इतना परिशान क्यों है उन्होंने कहा हसते हुए कहा कि men simply don't think मनुष्य सोचना बंद कर चुका है आज सोसल मीडिया पर चले जाएं आप देखें मनुष्य सोचना बंद कर चुका है वो केवल पीछे-पीछे घूमने वाला आद्वी बंद के रह गया है they don't think about और एक बार जोर्ज बरनार्ट सौने कहा एक प्रेस के इंट्रिव्यू में उन्होंने कहा कि only two percent people think three percent people think that they think and 95 percent people rather die than think यानि केवल दो परसेंट लोग सोचते हैं तीन परसेंट लोग सोचने का दिखावा करते हैं और 95 परसेंट लोग मर जाएंगे लेकिन सोचेंगे ने आप चारों तरफ देखें अपने नजर को घुमांके ये गरीबी ये बीमारी ये सारे मारा मारी ये कारण क्या है 95 percent people don't think तो सारी चीजों की जड़ थौट में लेकिन आज मैं सुरू करूंगा कुछ एक नए चीज से कि थौट के आगे की चीज से चुकि आप जितने लोग यहां है दिन लोग में है इसलिए हम थोड़ा सा और आगे जालते हम self concept की बात करते हैं हमारी concept क्या है life की हमारी concept क्या है अपने profession की हमारी concept क्या है अपने अपने बारे में और जब तक हमारा अपना self concept नहीं है तब तक हम अपनी जिन्दगी को सेप नहीं दे सकते हैं अगर मैं कहूं कि mathematics से एक concept है science एक concept है तो फिर मेरी life भी a concept है because मैं जो पैदा हुआ हूँ एक scientific process से पैदा हुआ हूँ मैं यह नहीं कह सकता कि मुझे पैदा करने में कोई science का काम नहीं रहा है किसी biology का काम नहीं रहा है मा ने और पापा ने मिलके मुझे पैदा किया that was a concept मैं 280 दिन मा की पेट में रहा that was a concept लेकिन वहां से जब मैं बाहर आया वहां से मेरी सारी concept प्रोग्राम की गई यानि मैं यानि मेरी मामा का मेरे पापा का जो concept था मेरे लिए that is prevailing on me that is guiding on me that is अभी आपने कहा conditioning पे सारी चीज़े चल रही है सो वो conditioning लगातार होती रही इस्कूलों में, colleges में, environment में, मेरी family में और वो conditioning हमारी concept को create किया हमारी belief system को create किया and ultimately what happened कि हम एक ऐसे जगह पे आके खड़े हो गए जहां मैं decision नहीं ले सकता अपने लिए जहां मेरे decision की लेने की capacity करीब करीब खतम हो गई, चुकि हमारे उपर सारे समाज का और आज आख देखें चारों तरब तो social media हमारी programming कर रहा है, television हमारी programming कर रहा है, political system हमारी programming कर रहा है, तो ऐसे समय में अगर हमें कोई decision लेना है, तो it is not very easy, तो फिर मुझे बरनाट सौ की ब अगर हमें कुछ समझना पड़ेगा, concept के बारे में, मैं कुछ सेर करना चाहता हूं आप से, I would like to stream, share the stream, then हम आगे बढ़ाते हैं इस बात को. Just wait for, this, I am coming to this point, की हम से, हम, हम सेल्फ, concept को बिना चेंज किये, I, I cannot, I cannot, I cannot, I, I cannot rather, change my life, Novel Godard, जिनको master कहा जाता है, 1900 के आसपास अमेरिका में, और वो metaphysics के master थे, उन्होंने कहा, change your self-concept, बट ये बिना change कैसे करे हम, तो उन्होंने कहा, कि health, wealth and beauty and genius are not created by human kind, यानि जितना भी हमारे पास पैसा आएगा, जो भी हमारी health है, जो भी हमारी beauty है, जो भी हम genius और intelligence रखते है, यानि अगर हमारा मकान है, हमारा कोई कमरा है, और उसमें सारी चीजें अस्तिबस्त है, आप एक photograph ले लीजिए, और फिर उसी कमरे को जड़ा सजा दीजिए, और उसके बाद एक photograph लीजिए, और आप अपने मन से पूछे कि दोनों में से बेहतर कौन है, तो जो मैंने सजाय है, जो rearrange किया है, that is called manifestation, हमने उसी चीज को manifest किया है, हमारे पास वो सारी चीजे है, God has given me everything, लेकिन हमने क्या किया है, अपनी conditioning को arrange नहीं किया है, हमारे मा ने जो कहा वो गलत नहीं कहा, हमारे पापा ने जो कहा वो गलत नहीं कहा, आज जो हम चारों तरफ देख रहे हैं, वो क कौन सी चीज पहले, कौन सी चीज बाद में, कौन सी चीज आगे, कौन सी चीज पीछे, ये हमें आता नहीं है, तो हम जिस काम पे समय हमें ज़्यादा देना चाहिए, हम वो करते नहीं है, और जिस काम पे हमें समय कम देना चाहिए, उस पे हम ज़्यादा टाइम देते हैं, and ultimately I lose my life because हमारे पास समय की कमी है एक ही चीज की कमी है मनुश्री के पास समय नहीं है हमारे पास केवल 24 गंटे का समय मिला है और इस 24 गंटे में अगर मैंने अपनी priorities नहीं set की है तो फिर मेरे manifestation नहीं हो सकती है so that's why the self concept is very important तो self concept will guide कि what the future I will hold मेरा भविश्य कैसा होगा यह मेरे formula पर depend करता है I have to create my formula और वो formula कोई और बना के मुझे नहीं देगा लोग मुझे guide कर सकते हैं लोग मुझे suggestion दे सकते हैं लेकिन मेरी self concept नहीं बना सकते हैं तो your self concept of yourself is everything that you believe that is true यानि हमारा जो self concept बनता है वो हमारी belief system पे बनता है कि हम जो जो चीजों पर विश्वास करते हैं वो मेरी self concept को guide करता है बच्पन से जिस जिस चीजों पर मैंने बिस्वास किया है आज मैं वही हूँ जिस जो हमने बच्पन से बिस्वास करना सीखा है अगर मैं आज उस बिस्वास को चैलेंज नहीं करूंगा तो मैं जीत नहीं सकता अभी आपका गाना बज रहा था हम तयार है हम तयार है वो उज्वल पाटनी जी का गाना बज रहा था हम तयार हैं मुठी को भीचो सांसों को खीचो और बोलो हम तयार है हम तयार तब हो सकते हैं जब हमने अपने आपको चाइलेंज किया है हमने अगर अपने आपको चाइलेंज नहीं किया है कि नहीं जी and I have not asked the questions to me I cannot change myself क्यूं उसके पीछे रीजन है हमारे अंदर एक चीज है जो बार-बार बदल रही है I am a molecular structure with a very high speed of vibration मैं एक molecular structure हूँ और ये मेरा molecular structure change हो रहा है आज मैं अपना चेहरा देखता हूँ और मैं अपने बच्पन का चेहरा देखता हूँ तो मुझे विस्वास नहीं होता कि मैं वही हूँ मुझे अपने आप पे doubt होने लगता है कि मम्मी से पूछता हूँ जब तो मेरी मान नहीं रही मैं मान से पूछता हूँ क्या ये मेरी photograph है I don't believe in myself इसलिए हमारे अंदर का जो molecular structure है जिसको मैं body कहता हूँ that is changing all the time but one thing that is not changing that is my soul तो मेरी concept को समझना पड़ेगा कि what is exactly the self concept is तो self concept समझने के लिए हमें दो चीज समझना पड़ेगा एक है हमारा ordinary self concept यह ordinary self concept क्या है this means that you do all the things जिसको हमारे culture ने हमारे parents ने हमारी family ने program करके डाल दिया है कि तेरे को पढ़ाई करनी है तेरे को साइंस लेना है तेरे को आगे नौकरी करनी है तुमको tax देना है तुमको साधी करनी है तुमको बच्चे पैदा करने है तुमको अपने grandfather children को खिलाना है और उसके बाद मर ज concept अगर आप इस तरह की जिंदगी जीना चाहते हैं जो मुझे पूरा विश्वास है कि मोदी केर में आप हैं आप साध इस जिंदगी से खुस नहीं होंगे तो आपके पास एक दूसरा concept आता है that is called extraordinary self concept और extraordinary का नाम जैसे ही मैं लिया extraordinary का सीधा मतलब है extra than ordinary यानी ordinary तो मैं हू लेकिन थोड़ा ज्यादा है extra मेरे में कुछ और ज्यादा करने की इच्छा है so what is this this extraordinary means it is not related to my physical body it is not related to my intellectuality it is related to my soul that is not changing like my body मेरा जो सरीर बदल रहा है उसके अनुसार ये नहीं बदलता मेरी सोच उस spirit के साथ जुड़ी हुई है उस soul के साथ जुड़ी हुई है और वो invisible है यानी ordinary आदमी देख के काम करता है और extraordinary आदमी महसूस करके काम करता है एक और्डिनरी आदमी जो सामने कोई दिखा रहा है तो उसको देखके तालीब जाएगा, उसके उपर नाचेगा, उसके उपर खुस हो जाएगा, लेकिन जो एक्स्ट्राइडनरी आदमी है, वो अपने आप में महसूस करेगा कि वोट इस रॉंग और वोट इस राइट, वोट इस राइटनरी जब तक हम नहीं बने गाएगा, और एक बात और, हमारा फिजिकल जो अपीरंस है वो डिके कर रहा है, वो मर रहा है, वो एक्सपैंड नहीं कर रहा है, लेकिन हमारी सोल जो है, इन्विजिबल है, जिसको हम आत्म तत्व कहते हैं, वो कहता है, आगे ब पता कि तू ऐसा वैसा आदमी नहीं है, अपने आपको दिखा दे कि तू कौन है, ये बहुत मुश्किल से जीवन मिला है, इस जीवन में पीछे मत रह जाना, विकॉस सोल को डर नहीं लगता है, डर लगता है माइंड को, डर लगता है हमारे इंटलेक्ट को, डर लगता है ह हमारे सरीर को सोल तो कहता है नहीं तू मरेगा ही नहीं तू तो अमर है सो एक्सपैंशन चाहता है वो एक्सप्रेशन चाहता है लेकिन 95% लोग I'm very sorry to say they did not and they don't express themselves 70 साल की जिंदगी है लेकिन हमेशा डरडर के जीना कोई रिस्क नहीं लेना अपने आप में रहना और अपने आपको बताना कि मैं successful हो अपने आपको बड़ा-बड़ा प्रोजेक्ट करना लेकिन करना कुछ नहीं that is not concept self-concept means it is always related to my soul so what exactly it is but how can you change yourself concept because मुझे ordinary से extraordinary आना है आज पता चला कि मैं body से related काम कर रहा हूं मैं लोगों को देख के काम कर रहा हूं आलवर्ट सेविट जर ने एक और बात कही थी कि करेज का उल्टा conformity है conformity का मतलब होता है वो कर रहा है वही मैं लेकिन यह कैसे होगा यह होगा when I challenge my limits मैं जब अपनी limit को challenge करूंगा कि नहीं जी मैं मर नहीं सकता मैं अमर हूं और कृष्ण अर्जुन को बार-बार कहा यही लेकिन कृष्ण की बात को समझते समझते बहुत समय लगा यानि आप देखें तो पूरे महाभारत में आखरी तक कृष्ण समझाने की कोसिस कर रहें कि अरे तू युद्ध करना मरना नहीं है तुझे यू आर इमोटल यू आर स्पृरिच्वल बींग यू आर नॉट गोइंग टो डाय लेकिन वो समझाने लास्ट तक वो लड़ता रहा अपने आपको आर्गू करता रहा उनसे डिस्कुशन करता रहा हम भी यही करते हैं बेसिकली हम अंतिम समय तक यह प्रूफ करने की कोसिस करते हैं कि मैं ज़्यादा जानता हूं हम अंतिम समय तक अपने इगो को ऊपर उठा के रखते हैं कि नहीं जी मेरे से ज़्यादा कोई नहीं जानता इसलिए आप देखेंगे कोई किसी की सुनता नहीं यानि हम intellectual level पे अपने आपको कभी भी खोल के नहीं रखते हैं आज हम उसकी पूरी की पूरी structure पे आएंगे आज हम पूरी की पूरी dissection करेंगे कि आखिर हमारे साथ ही होता क्यों है हम जानबूज के पागलपन क्यों करते हैं मेरी मा मरी उस दिन मुझे पता चला पांच करोड का नुकसान हुआ था मुझे मेरी pharmaceutical company थी मैं managing डिरेक्टर था पर मन्त का business पांच करोड रुपे था चार बंगले थे दिल्ली कलकत्ता जमशेद पूर पटना मेरे offices थे एहमदाबाद से चारों तरफ बट वाट हैपन मेरी एक गलत concept ने मुझे रोड पे लाके खड़ा कर दिया एक गलत concept and that concept was what कि मैं spirit नहीं हो मैं ego हो मैंने किसी का बात मानना बंद कर दिया मैंने सराब पीना सुरू कर दिया मैंने सिगरेट पीना सुरू कर दिया मैंने मैंने वो गुट का खाना सुरू कर दिया अब वो दिन में भी पीना सुरू कर दिया And ultimately what happened? My company locked down. चुकि मैं decision लेना भूल गया. सरापके नसे में गलत decision लेना शुरू किया. My concept changed. जब मैंने वो organization की शुरुवात की थी, तो मेरा concept था कि मुझे दुनिया का सबसे बड़ा company बननी है. मुझे 600 लोगों को नौकरी देनी है. मुझे अपनी माँ को खुश करना है. अब वो concept change हो गया. और वो concept change हो गया. जब पैसा आने लगा, तो that concept change. What concept is? कि नहीं जी, मुझे तो गाड़ियां खरीदनी है. मुझे तो बंगले बनाने है. मुझे तो लोगों को दिखाना है. And ultimately, I collapsed. So, हमें इस concept को समझना पड़ेगा. अगर हम business में हो, चाहे हम parent हो, चाहे हम कोई नौकरी करते हो, हमें एक बात ध्यान से समझ लेना चाहिए, कि अगर मेरा concept उस spirit से अलग होता है, अगर हम अपने biological way में जीना चाहते हैं, हम spiritual way को नहीं जानते हैं, तो I can guarantee कि that success will be eluded. You cannot become successful. और अगर success मिल गई, तो you cannot hold it for a longer period of time. आप ज्यादा दिन तक successful नहीं हो सकते, ये तै है. So, again reminding you, that everything you have believed to be true, has brought you to this point. आज तक जो आपने concept बना के रखा है अपने लिए, उसी के चलते आप जो यहाँ है, अभी जिस हाल में है, वो आपके उस self conceptualization के चलते हैं. आपने जहाँ जहाँ जो जो belief किया है, वो आपको यहाँ लाके पटक दिया है. आप दुखी है, उसके कारण आप है. आप खुस है, उसके कारण आप है. आपके पास bank में बहुत बड़ा पैसा है, उसके कारण आप है. अगर आप रो रहे हैं, बीमार हैं, तो उसका कारण आप है. Because that self concept is creating me. Neither God is creating. भगवान को बाद में रखिये. वो दने कहा, ईश्वर को तो पीछे रख, अपने आपको आगे कर. आपने ईश्वर को आगे कर दिया, और अपने आपको पीछे कर दिया. I think हम ये गलत फर्बूले पर जा रहे हैं. यानि बैल को आगे नहीं किया, हमने बैल गाड़ी को आगे कर दिया. हमें बैल है, मैं आगे रहूंगा. मेरा पीछवर मुझे पीछे चलेगा. इसलिए हमें ध्यान रखना चाहिए. इस बात को. कि मैं आगे फोर फ्रंट पे चलता हो. Let me talk about myself. लेकिन जब मैं ये बात करता हूँ, तो लोग क्या करते हैं? लोग क्रिश्न की बात लेके आ जाते हैं. कि अरे अर्जुन के रच पे तो क्रिश्न सवार था. आगे क्रिश्न खड़े थे. अर्जुन तो पीछे थे. दोस्त, जब कॉंसेप्ट बनाना होता है, तो आप ज़रा ध्यान से देखिएगा कि क्रिश्न कहां खड़े हैं और अर्जुन कहां खड़ा है. अर्जुन बैठा हुआ है, हाथ जोड़ के बैठा हुआ है और क्रिश्न उस रच से निकल के नीचे खड़े है. वो पिक्चर किसी की बात की समझ में नहीं आती कि वो क्या बोल रहा है. रच की बात समझ में आती है. कि मैं जानता हो कि यह सोल इस लीडिंग मैं बाड़ी. I know. लेकिन जब मुझे कुछ चेंज करना हो कॉनसेप्ट को तो मुझे अपने आपके सामने ही जुकना पड़ेगा. अपने आपके सामने ही प्रार्थना करनी पड़ेगी. तो how can I do it? Let me see. Do you really think, जो भी मैं बोल रहा था, 2% people think, 3% people think that they think, and 95% people will rather die than they think. George Bernard saw, the novelist, English novelist. उन्होंने भस्ते हुए कहा, कि इस प्रिफवी पे 2% लोगों के पास 95% wealth है. उसका रीजन आप अगर इसको उल्टा कर ले. तो केवल 2% लोगों के पास सारी दुनिया के संपत्ती है. The reason is only because 95% people don't think that who they are, what they are doing, where they are going, what is their objective of life. Just they are passing the time. They are wandering anyhow and they are exclaimed. उनको अस्चर्ज लगता है कि दिरुभाई अंबानी के पास इतना पैसा कैसे आ गया? आप देखें जरह चारों तरफ की narrative. अंबानी अदानी, अंबानी अदानी, आप समझ जाएगा कि ये 2% का नाम आता है, बाकि किसी का नाम नहीं आता है. Why? Because these 2% people are thinking. But वो नहीं सोच रहा है. रतन टाटा नहीं सोच रहा है. ये बात समझने की है कि why it is happening. Suggestion I am giving to you, that redefine your success self-concept by challenging every belief that you have held to be true about yourself. Up now, affirm. आज से आपको affirm करना है. That I place no limits. I have no restrictions. That I intend to accomplish and become and update your knowledge about yourself. हमें बस एक काम करना है. Knowledge इकठा करना है. चाहे आप sales में हैं, चाहे आप student हैं, चाहे आप doctor हैं, चाहे आप teacher हैं. अगर हम ये सोच रहे हैं कि मैं post graduate हो गया हूँ और मेरा काम हो गया, तो आप post graduate आज से 5 साल पहले हुए हैं और ये digital age हैं. अगर आपने sales की marketing की बात की, तो वो पुरानी जो चीजे चल रही थी, वो अब नहीं चल रही हैं. अब सारा marketing फंडा बदल चुका. तो if I have to change myself, I have to become successful, I have to change everything. तो पहला काम क्या करें? I will have to change my concept. और मुझे challenge करना पड़ेगा, कि नहीं जी, मैं कल वाला मनकूल नहीं हूँ, आज का मनकूल हूँ. चाहे मेरी उमर जितनी भी हो, मुझे कल से क्या वास्ता? जो कल बीत गया, उससे मेरा कोई वास्ता नहीं. That is the very simple thing that I have to do first. Then what I have to do? Knowledge is power. आपको ये भी जानके बड़ा अस्चर्ज होगा, कि सब लोग इस बात को जानते हैं, कि knowledge is power. लेकिन एक बात नहीं समझते हैं, कि applied knowledge is power. अगर knowledge is power, तो एक बात याद रखें, librarian के पास तो किताबों का भीड लगा हुआ है, लेकिन उसकी salary दस जार रुपे हैं, और वो जोड किताबों को जार देता है, और किताबों को रोज सफाई करता है, और अगर्बत नहीं दिखाता है, लेकिन उसकी salary नहीं बढ़ती, लेकिन वहीं, अम्बेद कर, सलक पे खड़ा होके, वो किताब, second hand किताब लेके पढ़ता है, और आज संबिधान लिख देता है, और वही, रॉक्फिलर, जो पुरानी किताबों को बेचता है, और वो बेचते बेचते किताबों को पढ़पढ़के, oil magnet हो जाता है, standard oil company का मालिक हो जाता है, और एक समय ऐसा था, जब अमेरिका का प्रेसिडंट, रॉक्फिलर के दरवाजे पे नाक रगड़ता था, विकॉज अमेरिका की सारी संपत्ती, सारा एकनोमी उसके पॉकेट में थी, बट वोट वोट इडिड, रॉक्फिलर 95 यर्स के एज में मरा, और वोट इडिड, उसने अपनी सारी संपत्ती अमेरिका को दे दी, यूज नोट मारेड, आज जो आप देखते हैं, सेल नाम की मोबिल, सेल नाम की मोबिल, स्टैंडर डॉयल कंपनी की है, जो आप अपने मोटर साइकल में और आप डालते हैं, अपने मोबिल ब्रैंड और स्टैंडर डॉयल कंपनी का है, आज से एक डेड़ सौ साल पहले की बात में बता रहा हूं, वो यूज नॉलज, जो उसने सीखा किताबों से, जो उसने अपने गुरूं से सीखा, अपने बड़े लोगों से सीखा, उसको अपनी जिन्दगी में उतारा उसने, वो केवल पढ़ा नहीं, डिगरी लेने के लिए, उसके पास कोई डिगरी नहीं थी, बच्पन में उसके माबाप मर चुके थे, अल्टिमेटली, वोट हे डिड, उसने सेकेंड हैंड किताबों को बेचने वाली कंपनी के हां, नौकरी की बीस डॉलर मिलता था, और उसने बचाना सुरू किया पैसा, उसने एक एक पैसे को पकड़ा, एन अल्टिमेटली एक दिन पेपर में उसने देखा, कि एक ओएल का कुवा, एक तेल बनाने का कुवा निलाम हो रहा है, बीस जार डॉलर उसकी प्राइस है, and he applied for it, and he won't it. Knowledge नहीं था, applied knowledge था. इसलिए आपके बास तो knowledge हो सकता है, लेकिन आपने कितना application किया है, आपने कितना अपनी जिंदगी में डाला है, that will become power. और एक बात और, success is nothing but power. हर successful आदमी के पीछे-पीछे power चलता है. आप कभी नरेंद्र मोदी को देखेंगे, वो चाहे बेचने वाला था, चाहे जो भी उसके मापापा हो, जरा पीछे गाडियों का काफिला देखिए, that is power. आप जरा देखिए उसके power, आप सचन तंदूलकर को देखिए, आप बिराट कोहली को देखिए, आप धोनी को देखिए, आप जितने भी लोग successful है, आप केवल देखे power. जैसे लगता हो, बिजली जल रही है, जैसे लगता हो, current लग रहा है, that is the beauty of that success. और वो power आती कहां से है? पावर आती है, organized effort. Effort लगाते हैं हम, आप sales में हैं, marketing में हैं, हम effort लगाते हैं, लेकिन एक दिन हम काम करेंगे 10 गंटे, और दूसरे दिन हम सो जाएंगे, that is not organized effort. Organized effort का मतलब होता है, जितना भी knowledge मैंने एकठा किया है, और उसको मैं structured करके, मैं उसको अपने पूरे फाइदे के लिए, अपने objective के realization के लिए, मैं रोज उस पे काम कर रहा हूँ, that is called organized effort. अपनी team के साथ काम कर रहा हूँ, मैं अपने mastermind के साथ काम कर रहा हूँ, तो how can it be done? कैसे होगा? हमारा जो knowledge है, वो तीन sphere पे है, मैं आज पूरी की पूरी dissection कर दोंगा, और मैं request करूँगा, अगर आपको अच्छा लगे, तो आप feedback जरूर देंगे, कि yes, something I learned. This is, यह मैंने cable किताबों को पढ़के नहीं लिया है, मेरी माँ जब मरी, तो मैं रोया नहीं था, मैं जानता था मेरी मा मरेगी, चुकि बच्पन से मेरी माँ ने कभी सराब पीने की training नहीं दी थी, मैं एक teacher का बेटा था, मैं classes में first आता था, मुझे याद है, जब मेरी माँ ने मुझे phone किया था, मैंने सुना है, तो सराब पीने लगा है, मैंने का सौरी मा, मैंने का सौरी करने से तेरा काम हो जाएगा, मैंने तो तुझे कभी सराब पीना सिखाया नहीं मेरे बच्चे, तो तु सराब कैसे पीने लगा, मैंने का मा दोस्तों ने सिखा दिया मा, मा ने एक ही सब्द कहा था, यानि मेरे प्यार में और तेरे दोस्तों के प्यार में तेरे दोस्तों का प्यार जीत गया यानि मेरा जो संसकार था मैंने जो तुझे बताया था वो हार गया यानि मैं इतनी कमजोर हो गई तेरे सामने मैंने तिरे से बारे में क्या-क्या सोचा था तो ने सब कुछ खतम कर दिया बस अपने दोस्तों के लिए that I say कि that experience जहां से मैं गिरा मेरे पास एक दिन याद है जब मेरी pocket में 10 रुपे थे और मैं railway station दिली में अपने पूरे परिवार के साथ बैठा था और जितने दोस्त थे वो सब भाग चुके थे और जितने रिस्तेदार थे सब खतम हो चुके थे यानि सबने मेरा फोन उठाना बंद कर दिया था मैंने वहां से सीखा तो हो डिस इसको लाइफ दैनाइचेंज अ कॉंसेट कि नहीं मुझे पढ़ना है मुझे नॉलेज लेना है आइवें टू स्री स्री रविशंकर बैंगलोर गया मैंने गुरुजी का पैर दबाया मैंने कहा कि मैं बहुत परिशान हो सराब के नसे में थ चुकि मुझे डर लगता था मैं डेप्रेशन में था मेरी मां के अलावा मेरे जिंदगी में कोई नहीं था वाट है गुरुजी ने कहा सर पे हात रखते हुए पीछे का दरवाजा बंद कर पीछे का दरवाजा बंद कर तू पीछे जा रहा है कि तरी मां को क्या हुआ तेर has gone you don't have to think about what has happened तुझे पीछे बंद करना पड़ेगा मैंने कहा इतना आसान नहीं है गुरुजी मैं बहुत कोसिस कर रहा हूं उन्हें का बस ध्यान में जा मैंने कहा सराप पीता हूं मन में बार-बार मनतहर चाहरा आप सराप पीने का बोला उसकी तरफ छोड़ दे सराप पी मैंने की आदत अपने आप छोड़ दे मैंने कहा मेरे में इतनी ताकत है कि मैं कुछ भी छोड़ सकता हूं मैं कुछ भी कर सकता हूं उस दिन से विस्वास पढ़ना सुरू किया आई स्टार्टेड डोइंग सुदर्शन करिया फिर एडवांस करिया मैंने अब किताबों को पढ़ना सुरू किया I started reading all the philosophers I started reading Buddha I started reading Gandhi मेरे पास एक library है जिसमें कम से कम हज्जार किताबे हैं मैं किसी से मतलब नहीं आज 10-12 साल होगे मेरी माँ को गए हुए 2009 में मैंने दोस्ती बनाना बंद कर दिया मैंने अब एक काम सुरू किया है ये किताबे मेरे दोस्त है मेरे पास मैंने कसम दिलाई है अपने माँ को अपने ईश्वर को डाट इस माई अब्जेक्टिविन नाइफ विकॉज आइनो कि 24 गंटे के अलावा मेरे पास कोई चीज नहीं है पता नहीं कम वृत्यू आ जाए मैं इस कोरोरा काल में मैंने देखा है ऐसे ऐसे लोगों को जाते की बचाया है और आप बचे हुए है इस कोरोना की महमारी मैं आप से एश्वर को चाहता है बिकॉज इस को नहीं चाहता था उसको ले ले गया हूँ वेकाज इस प्रिथवी पे वो नहीं रह सकता जो बिना पर्पस के हो अगर मेरी लाइफ में पर्पस नहीं है अगर मेरी लाइफ का गोल नहीं है तो I will not be allowed to live here for one minute और अगर कोई जिंदा है चाहे वो हॉस्पिटल में है चाहे अपने घर में है अगर वो जिंदा है तो तो कुछ करता क्यों नहीं why not you are doing something लेकिन वो सुन नहीं रहा है why because self concept he is not willing to change उसकी conditioning इतनी strong हो चुकी है तो ये तीन स्फेर है that is first is physical sphere the second is intellectual sphere and the third is spiritual sphere आप एक बात समझ लें I am not a human being I am a spiritual being having an intellectual mind and I am leaving with physical body मैं एक spiritual being हूँ मैं आत्मा हूँ मैं इश्वर्तत हूँ और वो रहता हूँ अपने physical body में और एक बात और मेरे पास एक मन है intellectual है जो मैं सोचने के लिए ताकत दिया है इश्वर्त इस बात को अगर हम आज नहीं समझ पाए तो sad बहुत मुस्किल हो और spirit is available evenly present at all the places at all the time मुझे मुझे बच्पन में क्या सिखाया गया तॉयलेट जाते हो वहां भगवान का नाम मतले ना गंदी जगह है और मैंने का इसका मतलब वहां भगवान नहीं होना चाहिए लेकिन मैंने तो पढ़ा कि spirit is available all the places at all the time with even evenly present यानि हर जगह बराबर प्रिजेंट है चाहे पहाड़ हो चाहे नदिया हो चाहे मेरा टॉयलेट हो चाहे मेरा बेड्रूम हो चाहे मेरा किचन हो चाहे चाहे मैं गड़े में हूँ कहीं भी हूँ जोपड़ी में हूँ पाल पलंग में हूँ मेरे पास तो व दो सांस नहीं ले सकता वहां भी है उसको कहते इधर जहां पे ऑक्सीजन और नाई्ट्रोजन का लेवल खटम होता है एक सो किलोमेटर उपर की जाके स्पेस कहते हैं और वह स्पेस नहीं है वह इधर है और इधर का मतलब फ्लूड इनरजी जिसको हिंदी मे कहते हैं अक्ष सीधा है मैं पूरे ब्रम्भांड को सांस लेता हो मेरे अंदर वो अक्षए energy है मेरे अंदर वो unadulterated energy है जिसमें कोई मिलावट नहीं है फिर भी में भी मार हूं फिर भी मेरा मन नहीं लगता है फिर भी मुझे अपने गोल के प्रती कोई संबेदना नहीं है फिर मैं मजबूर हूँ गलत काम करने के लिए इसका मतलब आई बिलीव कि I am body and I am living in my body at this body के अलावा कोई कोई चीज मेरे पास नहीं है I am a spirit I am not human मैं spirit हो इसलिए संक्राचार्ज ने कहा था सिवो हम सिवो हम मैं ही सिवा हो अहम ब्रह्मास्मी मैं ही वो ईश्वर हो I am co-creator of my life मैं अपनी जिंदगी खुद बना रहा हो भगवान मेरे साथ 24 घंटे है अगर ये मन में बात चल रही है तो फिर बहुत जल्दी आपका विकास हो सकता है इसलिए आपको एक चीज बोलना चाहिए बार-बार Thank you God I see you are walking in my life all the time Thank you God दिन में एक सो बार बोलिए और पास दिन के अंदर देखिए बदलाव कैसे आता है आपने जो जो चीज अचीज अचीव नहीं किया है everything can be achieved because हम अकेले काम कर रहे हैं 99% effort दे रहे हैं लेकिन एक परसंट उसका effort जब तक हम accept नहीं करेंगे तब तक हम कुछ नहीं कर सकते वो invisible है वो non-physical है हम physical पर भरोसा कर रहे हैं हम सामने अपने आप पर भरोसा कर रहे हैं ये ego है हमारा कि नहीं जी मैं तो कर सकता हो बैस मैं कर सकता हो लेकिन बोलना पड़ेगा मैं और वो दोनों मिलके कर सकते हैं Thank you God I see मैं आपको देख रहा ह हुए तो फिर मैं बीमार क्यों पड़ूंगा दुख में सुमिरन सब करे सुख में करे न कोई जो सुख में सुमिरन करे तो दुख का हे कोई ये बात मैंने आजमा के देखा है वो जो रहीम की कविता है वो सत प्रसितत सही है हम हम गलत हो जाते है I change myself I don't accept it कि मैं spirituality मेरे पास कुछ भी है next what can be अगर मैं फिजिकल नॉलेज की बात करू तो पहले मुझे समझना पड़ेगा फिजिक्स और फिजिक्स में जो सबसे important चीज है वो electrons हमारा सरीर electron से बना है हमारा पहार ये सूरज ये चंद्रमा ये नदिया यानि इस प्रत्वी का इस ब्रम्हांड का सबसे चोटा मैटर टिनियस्ट पार्टिकल इस कॉल एलेक्ट्रॉन हमारा सरीर से बना है सेल चल रहा है नाच रहा है एलेक्ट्रॉन इस मूविंग वेरी हाई स्पीड हमको लगता है मैं बैठा हुआ हूँ आपको लग रहा होगा कि आप चुपचा बैठे है नहीं आपकी कूरस एक फिक्स्ट फ्रिक्वेंसी के साथ हूँ यह लगता है कि स्टिल है अरे यह पेड़ लगता है कि खड़ा है नहीं खड़ा है आप जरा ध्यांक के माइक्रोस्कोप लीजिए देखिए उसके अंदर जो एलेक्ट्रॉन से वो कितनी तेजी से भाग रहे हैं आपको जो लोह दिखता है लोहा बहुत हार्ड है आप जरा उसको माइक्रोस्कोप से देखिए उसमें देखिए वो एलेक्ट्रॉन्स जो लोहा के हैं वो कैसे भाग रहे हैं और एक बात और जो सोने का लेक्ट्रॉन है वही लोहे का लेक्ट्रॉन है जो मरकरी का लेक्ट्रॉन है वही प् है वही electron सूरज के पास कैसे सब तो फिर यह सब एक जैसे कैसे इनका नंबर अलग-अलग है इनका जो configuration है वो अलग-अलग है किसी में ज्यादा electron है किसी में कम electron है ध्यान रहे सब electron एक ही है मैं आपको example देता हूं mercury में 79 80 electron positive है और 80 electron negative है मैं छोटा example दे रहा है 80 plus electron यानि minus electron को electron कहते हैं और plus electron को proton कहते हैं लेकिन पुराने जमाने में लोग कहते थे electron उसके उपर minus charge है और एक के पास plus charge है यह बाद में 1976 के आसपास यह proton नाम आया ultimately it was earlier known as electrons 80 electrons minus and 80 electron plus combination means mercury बन गई इसमें से एक negative electron निकाल लीजिए तो platinum बन गया और अब हो गया 80 plus electron and 79 minus electron is called platinum अब और मज़ा देखिए एक positive electron निकाल दीजिये तो 79 positive और 79 minus electron रहा तो अब यह सोना हो गया gold हो गया what is this it is surprise यह केवल configuration है किसी को काला बना दिया किसी को छोटा बना दिया किसी को लंबा बना दिया किसी को गोरा बना दिया हम सोच रहे नहीं नहीं हमारे में तो कुछ और हैं हमारे में कुछ नहीं है it is only the cells and cell is not less than electron it is simply electrons इसलिए विवेका नन ने कहा था विवेका नन ने कहा था डेड़ सो साल पहले कि मैं भी सूर्ज पुत्र हो वो जो सूरज दिख रहा है वही वो भी मेरे से बना है मैं भी उससे बना हूँ जितनी चमक उसमें है उतनी चमक मेरे में भी है I have a solar plexes और सायद आपको पता होना चाहिए आपके नाभी के पास solar plexes है उसको solar plexes कहते है क्यों नाम दिया solar plexes भाई solar का मतलब सूर्ज और हमारे पास सूर्ज है और मैं गरीब हूं हमारे पास सूर्ज है और मुझे सेल करने नहीं आता मुझे कस्टमर से मिलने नहीं आता मुझे अपने पैसे को बढ़ाने नहीं आता it means what it means something wrong with my thought process why because biology का एक बड़ा important chapter है एक साल के अंदर मेरा एक एक सेल मर जाता है और नया हो जाता है मेरा लिवर दो सफुता हमें मखर्ज हो جाता है मेरी किड्नी 4 سबता हमें नहीं हो जाती है मेरा बोन मैरों एक साल में नहीं हो जाती है य thoughts एक साल पहले वाला आज भी मैं आज नहीं हूँ याartि 2020 का जो मनकूल है वो 2021 का नहीं है 2021 का मनकूल 2022 का नहीं है तो फिर problem कहा आती है सर problem आती है कि सरीर तो बदल गया लेकिन मेरा मन नहीं बदला चुकि मन कोई organ नहीं है आज ये बात दिमाग में लख ले कि mind is not an organ, mind is a place, mind is not an organ. उसके पहले जरा mind के पहले आने के पहले जरा एक चीज़ और देख लेते हैं, vibrating fluid, जो ये electron नाच रहा है, ये इसको नचा कौन रहा है? इसको नचाने वाली ताकत को कहते है, vibrating fluid, और ये fluid क्या है? बिजली है, इसी को layman भासा में electricity कहते हैं, और हमने science में पढ़ा है, electricity is nothing but the movement of electrons, हमने physics में simple कहा है कि electron का प्रवाह बिजली है, तो फिर यहां पे हमने अपनी जिंदगी को क्यों नहीं देखा? इस all inevitable electrons in my body is moving in a very high speed, बहुत तेजगती से नाच रहा है, और ultimately what is happening? यह नाच रहा है और बिजली पैदा कर रहा है, और उस बिजली को fluid energy कहते हैं. हमारे अंदर energy भड़ा है, 11 kilowatt. हम एक गाउं को प्रकासित कर सकते हैं. बिवेका नंद ने तो कहा था, मैं अगर काम करना सुरू करूं तो पूरे ब्रह्मान्ड को प्रकासित कर सकता हो. That is the power a human mind is having. लेकिन problem यह है, कि हम पुरानी चीजों से अलग होना नहीं चाहते. हम रोज पुरानी बाते करते रहते. आप जड़ा किसी से गाउं में जाके पूछ यह कैसे हो भाई? आप देखिए वो क्या बोल रहा है. ठीके है, मोदी जी आये थे, 15 लाट देंगे, ये करेंगे, वो करेंगे, ये पिट्रॉल का दाम बढ़ गया. का कूछ नहीं है, सब बेकार है. मतलब हम अभी भी उस चार साल पहले की बात पैटके हुए है. चार साल में वो दो बार election जीत गया. चार साल में पूता नहीं पूरी हिंदुस्तान और पूरे वाल्ड की chemistry चेंज हो गई. सारी बाइे किमिस्टी चेंज हो गई. चार साल के अंदर चार बार मेरा सरीर बदल गया लेकिन मेरा मन अभी भी वहीं लगा हुआ है अच्छे दिन आने वाले हैं वही गाना चल रहा है वही गाना चल रहा है अरे कमाल है why I am not understanding it हम इस बात को समझने के लिए तयार क्यों नहीं है और इसी लिए हमारी ग्रोथ नहीं हो रही हैं चुकि हम तो पीछे अटके हुए हमारा मन तो कहीं और अटका हुआ है और उसका कारण समझना होगा पहले ज़रा समझते हैं आखे थौट क्या है आप लोगों में से बहुत लोग जो पढ़े आपने पीजडी किया होगा बहुत सारे लोगों ने फिजिक्स में ग् अभी प्राब्लम नहीं होगा हम वाइब्रेटरी अनिमल है हमारा हर चीज वाइब्रेशन कर रहा है सरीर के पूरा ब्रहमाण नाच रहा है सूरज के आगे प्रिथवी नाच रही है प्रिथवी के चारों तरफ चंद्रमा नाच रहा है और वैसे हमारे चारों तरफ एलेक् पर सेकेंड को कहते हैं साउंड यानि अगर इतना वाइब्रेशन हो रहा है तो मेरे कान को अच्छा लगेगा मैं सुन सकता हूं अब थोड़ा वाइब्रेशन बढ़ा दीजिए 36,000 से 1,00,000 वाइब्रेशन पर सेकेंड तो वही लोहा जो अभी घंटी बज रहा था गाना दे रहा था अब उसमें आग पैदा होगी वो हीट अनर्जी में कनवोर्ट हो जाएगा अब वो लाल होने लगेगा कलर चेंज होने लगा केवल वाइब्रेशन है बढ़ता जा रहा वो अल्ट्रा वाइलेट रेज हो गया आब वो दिखाई देना बंद कर देगा जिसको हम कैंसर में यूज करते हैं जिसको हम रेडियेशन करते हैं अल्टिमेटली आप उसको तीन लाक वाइब्रेशन पर सेकेंड से और आगे बढ़ाईए तो वो आपकी सोच हो गई sound energy converted into heat energy converted into light energy ultraviolet rays and ultimately changed into thought यानि आपकी सोच रेडियेशन से भी ज़्यादा powerful है इसलिए एक सबस्दारी से काम हम अपने cancer को खुद बुलाते हैं because हम गलत सोच के हम अपने आपको ही बरबाद करते हैं तो thought is very big powerful energy हम इसी सोच से ठीक हो सकते हैं इसी सोच से cancer के patient हो सकते हैं हम इसी सोच से बरबाद हो सकते हैं इसी सोच से बहुत बड़े आदमी बन सकते हैं why because this is such a vibration यानि इतना तीज है और आपको मालूम यह पहाड़ों को चीर सकता है यह आस्मान को चीर सकता है इसके रास्ते में कोई भी आएगा उसको वो चीरता हुआ चला जाएगा because it is having such a beautiful vibration three lakh vibration per second जान हांी हम सांड से भी तेज हैं हमारे पास heat और light से भी ज़्यादा पावर है हमारे पास ultra violet race से भी ज़्यादा पावर है और फिर भी मैं बोलता हूँ सर मेरा मन नहीं लगता फिर भी मैं बोलता हूँ की सर मैं तो मर जाउंगा how can it is possible it is not possible मैं थोड़ा सा और आगे बढ़ता हूँ I would like to again suggest Aform कीजिए मेरा limit नहीं है I place no limits मैं ईश्वर हो I have no restrictions I can accomplish any job I can do anything in my life only thing that I have to update my knowledge मुझे कल के उपर नहीं जीना है मुझे आज का knowledge चाहिए मुझे आज जानना है कि मैं कौन हूँ and what I can do for it next thought आपने देखा 3 lakh vibration per second से उपर जितना vibration होगा that will be called आप जिरा याद कीजिए wireless भी तो ऐसे ही काम करता था इसका मतलब मेरा मेरा जो thought है वो wireless है आपके पास चाटा अभी जो हम आपस बात कर रहे हैं कहां कोई तार है we are talking on a frequency we are talking on a vibration आप कहीं और बैठे हुए है सौ लोग मेरे साथ जुले हैं वो कहां कहां बैठे हुए है और हम एक vibration पर आ गए हैं आप देखिए आप मुझे देख सकते हैं मैं आपको सुन सकता हूँ आप मुझे सुन सकते हैं this is the power of vibration and this is the power of thought my mind works like a mobile जैसे अगर मेरे से आपको बात करना हो तो आपके mobile में मेरा number जब तक नहीं होगा आप मेरे से बात नहीं कर सकते और mobile का जो number है वो एक frequency है और एक number दो आदमी को नहीं मिलेगा चाहे वो वोड़ा फोन हो चाहे वो जीओ हो चाहे आप अमेरिका के हो चाहे वो इंगलेंड के हो every mobile number is a different number और अगर मैं एक बार आपका number मेरे mobile में आ गया तो I can send you a WhatsApp I can talk to you I can hear a music I can walk on Zoom I can do anything Why? Because I am on a frequency तो फिर अगर किसी customer से मुझे बात करनी है तो मुझे frequency पे आना पड़ेगा अगर मुझे किसी doctor से बात करनी है तो मुझे frequency प्याना पड़ेगा and that is called law of vibration law of attraction law of attraction means what? लोगों ने law of attraction बहुत पढ़ा है लेकिन किसी ने समझा नहीं law of vibration is the first law और वो पहला law कहता है कि everything is vibration मेरी पतनी vibrate कर रही है, मेरा बेटा vibrate कर रहा है, मैं भी vibrate कर रहा हूँ और वो vibration जब तक एक level पे नहीं आएगा, तब तक मारपीट होगी, तब तक difference of opinion होगा, तब तक कोई बात किसी के समझ में नहीं आएगी because हम एक frequency पे नहीं है तो फिर हमारा customer अगर हमारे frequency पे नहीं है तो I cannot sell my product I cannot convince him Mind is what? बहुत लोग समझ जाते हैं कि mind और brain दोनों एक ही चीज़े बहुत बड़ा गलत फेहमी है Mind is not a organ Mind की photo नहीं बनाई जा सकती brain की photo बनाई जा सकती आप जो भी photo देख रहे हैं वो brain की photograph है, it is not the photograph of mind mind मेरे चारो तरफ घेरे हुए है, यानि मैं बोलो मेरा सरीर मन के अंदर है mind का कोई fixed place नहीं है mind is a place where thought is coming mind is a place where thought is bombarding, the movement of thought is called mind, यानि मेरा सोच जहां चल रहा है वो जो चलने की जगह है that is called mind इसलिए बहुत सारे doubts है brain is what? brain is a broadcasting and receiving station ये Tata Sky है, brain Tata Sky के frequency है brain frequency पकड़ता है और हम इसी को telepathy भी करते है आप मेरी बात समझ सकते हैं मैं आपकी बात समझ सकता हूँ it is only because our brain is receiving the frequency आप कितनी बार देखे होंगे कि आप कुछ सोच रहे और उस आदमी का फोन आ गया इसका मतलब he is on the same frequency he is also thinking for you and you are also thinking for him so you are on same frequency the telepathic ruler is walking there and you got it my brain has catched that frequency मेरा ब्रेन कुछ नहीं करता है frequency को catch करता है एक बात और जितने लोग मरे हैं इस प्रिथवी पे ये साइन साइथ बहुत लोग नहीं जानते हो ये मैं भगवत गीता से कोट कर रहा हो जितने लोग इस प्रिथवी पे आए है सब की सोच इस प्रिथवी पे है लाखों साल पुरानी प्रिथवी पे ये सोच है और वो सब वो सोच उड़ रही है, सब सोच वाइबरेट कर रही है because हर सोच का एक frequency है, हर थाट का frequency है अब आप जो बनना चाहते हैं, वो बात यहां डाल दीजिये, उस frequency पर आ जाएए वो सारी सोच जो उड रही है जो चारो तरह फिक्चर सारी चीज़े वो डाउनलोड हो जाएंगी और आप जीत जाएं आप जो चाहते हैं वो बन जाएं that is a very simple thing मेरा broadcasting or receiving station है brain so what is next mind is an individual fluid energy invisible है दिखता नहीं है mind जैसे soul नहीं दिखता आत्मा नहीं दिखती वैसे यह mind भी नहीं दिखता brain दिखता है because brain क्या है electrical switching station है यह क्या होता है मालूम जैसे हम सोचते हैं वैसे हमारे brain को message जाता है brain cells activate होती है और वो spinal cord को message देती है और फिर सारे सरीर में activation सुरू हो जाता है and ultimately I start walking and I start taking decisions यहां से frequency control होती है आप यहां से दुख का बात सोचिए आपकी frequency भीरे से गिर जाएगी आपको लगेगा दुख हो रहा है मन नहीं लग रहा है आप थोड़ा सा हसी का बात सोचिए brain को message जाएगा brain receive करेगा and ultimately you start laughing that is the simple thing that brain works we have two mind यह photo मैंने internet से जान बूज के निकाला है यह साइद आपने photograph देखा होगा conscious mind and subconscious mind अगरा ध्यान से देखिए conscious mind केवल 10% है जो बिश्व से जुड़ा है ब्रम्हांड से जुड़ा है और subconscious mind पूरे universe से जुड़ा है यानि आपके सरिर के एक-ेक सेल में कौन है conscious mind नहीं है subconscious mind है यानि मैं जो सांस ले रहा हुь conscious mind के चलते नहीं ले रहा हूँ subconscious के चलते ले रहा हूँ मेरा heartbeat, मेरा सारा चीज, मेरा एक-एक सोच, मेरे एक-एक सेल यह subconscious mind के पासंगा subconscious mind is the most powerful organ of our body इसके जिम में मेरी किस्मत है जो इस subconscious mind में मैंने भेज दिया वो मेरी जिंदगी बना देगा बट यह कैसे होगा how can how it is possible अब यहाँ formula है मैं इस पर थोड़ा सा समय दूँगा and I understand अगर यह बात आप समझ गए तो फिर आज के बाद sales में आपकी marketing में और आपकी जिंदगी में you turn होगा that is called radical shift आप जब भी किसी customer के पास जाएंगे यह photo आपको याद रहना चाहिए आप जब भी किसी से बात कर रहे हैं यह photograph याद होना चाहिए यह photo अपने दिल में बसा लीजिए फिर जिंदगी में कभी problem नहीं आएगा because I am practicing since last 10 years and I got result this is called mind and this is body a small circle is called body this mind is divided यह mind दो भाग में है conscious mind उपर वाला portion है subconscious mind नीचे वाला portion यह thought जो आ रही है बाहर से आ रही है और यह conscious mind में आ रही है subconscious mind नहीं सोचता है conscious mind में thought आ रही है और sex peer ने जो कहा उसको याद रखे कोई भी सोच negative और positive नहीं होती हम उसे सोच के negative और positive बना देते मैं फिर से repeat कर रहा हूँ जो भी सोच मेरे conscious mind में आ रही है it is not negative and positive अगर कोई गलत सोच भी आ रही है तो वो सब्द है वो एक vibration है वो एक frequency है हम उस frequency को अपने पहले वाली frequency से जोड देते हैं और हम उसको negative और positive बना देते हैं यानि जो पुरानी मेरी सोच है उसके साथ में जोडने लगता हूं थोट इस नाइधर निगेटिव नौर पॉस्टिव आई मेक इट निगेटिव और पॉस्टिव भाई थिंकिंग विकॉज यह दुनिया बाइपोलर है इलेक्ट्रॉन है तो प्रोटोन भी है मैं अगर ये किताब देखाऊं तो ये किताब देखें ये किताब का front है तो ये किताब का back है अगर मैं front को हटाऊंगा तो back भी हट जाएगा यह किताब का अंदर है तो यह किताब का बाहर है अगर मैं अंदर हटाऊं तो बाहर भी इट जाएगा अगर मैं इसको यहां से काटू तो यह भी कटेगा यह भी कटेगा अगर मैं यहां से काटू तो भी कटेगा टॉप और बॉटम तो यानि मैं नेगेटिव हटाऊंगा तो पॉजिटिव भी हटेगा आप बोल रहे हैं इस प्रिछवी से दुख और गरीबी क्यों नहीं जा रही है अगर मैं दुख और गरीबी को हटा दू तो सुख भी खतल हो समय दूटिव नहीं रहेगी अरे यह बिजनस में यह लाव हो गया तो फिर आनी भी नहीं रहेगी आप कोई भी repetition हम बार बार सोच रहा हैं मैं बार बार सोच रहा हूँ मैं बार बार सोच रहा हूँ और उसको negative और positive आइडिया में अब यह आइडिया क्या होगा जो Decide कर लिया है मैंने whatever I have decided जिसको बार-बार सोच के सोच के Decide कर लिया also s unconscious mind में चला गया और बाइदव में सबकंसस माइंड इसे एमोशनल माइंड यानि सारा इमोशन सारा एनर्जी इसी में भरा पड़ा है और वो थोट के साथ आइडिया के साथ मेरा इमोशन जुड़ गया I am impressed by that emotion और वो image बन गया now a photo बन गया और जैसे photo बना vibration started और एनर्जी यहां सबकंसस में थी वो vibration start हुआ और vibration body में हुआ body is nothing but a center of vibration body महसूस करता है दुख को सुख को body का अपना existence नहीं है body is the instrument of mind instrument है अब जैसे यहां vibration हुआ अगर मैंने negative idea को लिया था तो negative vibration हुआ और हमने negative काम सुरू किया हम hospital पहुँच गये हमने अगर positive idea को लिया था तो positive image बना positive vibration हुआ positive action हुआ मेरे जिंदगी में result अच्छा हुआ and I become successful अब आप इस formula को जहां लगाना है लगा सकते आपको जितना पैसा चाहिए आपको जितना सब कहो कि lot of money चाहिए बोलो मुझे 10 लाक चाहिए उसके बाद उन्होंने कहा कौन से date को चाहिए बोलो आज से दो महीने 60 दिन का समय दोई इसको 60 दिन लगते हैं इसको 90 दिन लगते हैं आप जरा दो उस करना है अब आपको क्या करना है repeat करना है यूँ है टू रिपीट इस एपीट इड़ लिख के अपने आखों के सामने टेबल के सामने लगत के बड़ी-बड़ी दिच्थों में लाल पीले दम से सजा के आप अपने बोर्ड में लख डालिए कि चारों तरब वही दिखे पतं नहीं होता वो universe का है वो अपने हाप लाके देता है because I have created that frequency मैंने वो frequency create कर दी now see what happens आपने यहां रिखा कि मुझे इस महीने इतना business करना है आप उसको बार-बार बोलिये मन दो you have to just repeat it repeat it law of repetition अब वो यहां पर emotion में आ जाएगी अब वो emotion से image बन जाएगा और आप फील कीजिए कि वो चीज हो रहा है ultimately the vibration start vibration will start action यह कि compelled action यानि आपको बैठने नहीं देगा वो idea वो image बैठने नहीं देगी अब आप बेचैन हो जाएगे अब वो desire बन जाएगा अब वो wish नहीं रहा चाहत नहीं रही अब वो desire बन गई है what will do that action will produce results यहां एक बहुत बड़ी बात है जो मैं आज बताने की कोसिस करना हूँ अगर कोई thought आ रही है जो thought आपके result को disturb कर रही है यानि आपको नीचे ले जा रही है तो उस thought को reject कीजिए अगर कोई thought आ रही है जिसके चलते आपके body में गलत vibration हो है यानि चाहे वो आदमी हो चाहे वो social media हो चाहे आपके घर के लोग हो जो भी आपकी body के vibration को negative ले जा रहा है feeling negative कर रहा है उस आदमी से बचना है उस thoughts से बचना है उस image से बचना है then this result will go up otherwise it is not possible हम क्या करते हैं हम दिन में एक बार positive सोचते हैं और पांच बार negative सोचते हैं यानि जैसे कोई thought आती है कि इस महीने 10 लाक रुपे का sale करना है तुरत एक negative thought आएगी नहीं होगा इमेडियेट और हम क्या करते हैं अपने vibration को देखते नहीं है हमानी feeling नहीं देखी हमें तुरत बोलना चाहिए था क्यों नहीं होगा why cannot I do it last month अब हम क्या करें इस्टीव जॉप्स का formula इस्टीव जॉप्स ने कहा you have to connect the dots from past पीछे कितना अचीव किया है देख पीछे कब किया है चीव देख और देख आगे क्या करना है तो आगे देखना बंद कर पहले पीछे के dots को connect कर and देखोगे कि सारी dots अपने आप connect हो गई and ultimately you have a positive vibration you are ultimately you are creating that that is called law vibration that is called law of attraction एक बात और याद रखने का universe का एक law है that is called law of perpetual transmutation of energy जड़ा इसको मैं फिर से दुबारा बोल रहा हूँ law of perpetual transmutation of energy यानि कोई भी सोच मैं जो सोचता हूँ वो पहले image में बदलती है और वो image फिर मुझे मजबूर करती है काम करने के लिए और फिर वो रियालिटी में बदलती है वान गौ अमेरिकन पेंटर ने कहा फॉस्ट आई ड्रीम माई पेंटिंग देन आई पेंट माई ड्रीम हमें जो भी करना है पहले यहां ध्याना है रिपिटेशन का लौ चाहिए हमें साब बार बार रिपीट करना है उसके बाद image बन जाएगी आई जो फोटो आगई यानिवर्स उसकी बात मानेगा यहां जो फोटो है उसकी युनिवर्स नहीं बात मानता वाई बिकाज यहां दिक्कत है तो सर पैसा नहीं है हमने का पहले डिसीजन तो ले की खरीदना है पैसा खरीदना है फोटो बनाया बिल्डर से बात किया घर जाके देखा बोला नहीं सर हमने के तो पैसा नहीं आएगा फॉस्ट मेक डिसीजन कि I have to buy this house address कौन सा होगा कौन सा सहर होगा कौन सा मुह आपको बैंक से फोन आने लगेगा देन आपके लोग आपकी मदद करने लगेंगे आप बोल रहे हो लोग मेरी मदद क्यों नहीं करते हैं अरे कैसे करेंगे तू अपनी मदद तो खुद नहीं कर रहा है you are not helping your mind is willing to help you your heart is willing to help you but you are not giving data आपके पास डेटा ही नहीं है और आप बोलते हो सरीर मेरा काम में कर रहा है how can you work software है नहीं और आपका आपका laptop काम कैसे करें आपने software डाला नहीं आपने laptop खरीद लिया 50,000 का अब आप बोलें मेरा laptop में यार विंडो खुल नहीं रहा है अरे विंडो है ही नहीं तो खुले कहां से इसमें डालो तो हमने डाला नहीं है डाट इस अब बिगएस्ट प्रॉब्लम इन सेल्स अं मार्केटिंग हम कोछ डालते नहीं है आपको एक बात आपको एक बात बताओंगा तो आपको आस्चर्ज होगा कि आई ऑज मैंनेंजिंग डिरेक्टर मैं बॉक्ट करनें इन दसलिए रहती नहीं होगा continuous इसका मिलने का इसका मिलने का कब है अ टाइम है रात में 12 बजे मिलता है हमने का तू पीछे बार कितने बजे कब मिला था उसने का सर हम लोग 6 महिने होगे इसका टाइम ही नहीं मिलता सर वो जूट बोल रहा था 12 बजे रात में कौन जाएगा इसके डर से उसने एक साल पहले कॉल किया मैंने फिर भी कुछ डाटा नहीं उसको मैंने का ओके जी कोई बात नहीं आज एपॉइंटमेंट ले लो रात में बारा बजे में गया इतनी लाइन लगी हुई थी भीड लगी हुई थी जरा ध्यान से सुनिएगा आपके बहुत सारे प्रॉब्लेम्स खत्व हैं मैंने कहा यह ऐसे तो मानेगा नहीं म मैंने जाके पेशेंट के क्यू में जाके लाइन लगाया और एक हजार रुपय फीस थी मैंने एक हजार रुपया दे के कहा पेट में दर्द है यहां दर्द है मैंने कहा पेशेंट बनूगा पेशेंट बनने पर लाइन पहले मुझे मिल गई चुकि था कि यह पहले क्या लिखता था आज क्या लिखता है मैं अंदर घुसा और मेरा पहले जूनियर डॉक्टर ने ब्लड प्रिशर लिया नॉर्मल था सारी चीज़े दी मैंने दिखाया जीव आख सब जो भी उसका फिजिकल चेक उप था उसने किया में डॉक्टर के पास मुझ मुझे बीमार कर दिया है मेरी पूरी टीम बंबई में बीमार है so I have come as a patient because ऐसे तो आप सुनेंगे नहीं मैंने तुरत वो डॉक्टर पैसचा निकाला उन्होंने मेरे मेरे उच्छ साह पे और मेरे रिस्क लेने की कैपास्टी पे बहुत खुशते उनने का ठीक है जी आगे help it is not possible मैं बीमार हूं sir इसलिए मैं बीमार की लाइन पे आया हूं मैं किसे sales representative के लाइन पे नहीं आया है वो बड़ा हसने लगे उनने कहा कि I am really very very happy कि तुमने एक different approach कैसे लिया आज तक ऐसे कोई मेरे से मिलने नहीं आया किसे की हिम्मत नहीं हुई मैं तुमारी हिम्मत की द नहीं आओगे तब तक लिखता रहोंगा और जिस दिन तुम दूसरी बारा आना बंद करोगे उस दिन में फिर लिखना बंद करोगे और यह स्टार्टिड लाइक इनिधिंग मेरा production खतम हो गया यानि मेरे स्टॉक को मेरे पास supply के product नहीं थे he was he was such a leading doctor मतलब ये कि मैं सोच के गया था मैंने बार-बार बोला था कि आज मैं ये काम करके ही जाओंगा आज मैं जिस परपस से आया हूँ that I will do the ideas form मैंने उस doctor की photo बनाई थी मैं product जो लिखवाओंगा उसकी image बनाई और ultimately मेरे सरीर में उत्साह का vibration आ गया कि yes I will do it and ultimately वो risk लेने की capacity आ सकता है मैंने उसके सामने patient बनके गए और वो सारी बाते बताई जो कोई बोल नहीं सकता है and ultimately I got the result so result is directly proportionate to the idea and the idea is you have been is to be created by you यह कोई दूसरा नहीं create करेगा that's very simple so universal laws are walking laws not confusion is the dominating principle of this universe यहां हम confuse करके कोई जीत नहीं सकते यहां हम दूसरों को धोखा दे के नहीं जीत सकते यहां हम दूसरों को बेवकूब बना के नहीं जी सकते एक ही law है इस पूरे universe का सीधा सीधा चलो पैर नहीं तूटेगा ज्यादा उचल कूद करोगे पैर तूटेगा ज्यादा दिखावे की बात करोगे बरबाद हो जाओगे एकदम सीधा चलो अपने थाट के उपर काम करो और जो चाहिए वो ले लो ज्यादा उचल कूद करोगे बिजे मालिया ने बहुत उचल कूद मचाई नीरा मोधी ने रतन टाटा ने सीधा सीधा अपनी जिंदगी देखी और अल्टिमेटली आज डेड़ सो साल होगे वो रोज ग्रोही करता गया वाई बिकाज वी इस वाकिंग एस पर दे युनिवर्सल लॉग वी इस आल्वेज मैचिंग दे फ्रिक्वेंसी मैं आइंस्टाइन की बात कहन मैचिंग का है कि मेरी थाट और मेरा ड्रीम दोनों मैच करना चाहिए दा मोमेंट इस मैच एवर्टिंग इस यूर्स वेरी सिम्पल नौ माइंड और बॉड़ी गेम यह पूरी जीवन है जिसने इस माइंड बॉड़ी गेम को समझ लिया वो जीत गया जिसने माइंड वो हारता रहा वो समझता ही नहीं है कि आकिर मेरे साथ यह कौन खेल हो रहा है वो पंडितों के पास गया मौलमियों के पास गया मंदर मंदर घोमा जूतियां चटकाया फिर भी कुछ नहीं हुआ वो चाहे वो कोई लाइन हो चाहे वो एक चुदन हो चाहे वो कोई प्रफिशनल हो Without understanding this mind-body game you cannot expect to win anything चाहे आप exam pass करना चाहते हो, चाहे वो आप अप अपनी organization में सबसे उचे number पे आना चाहते हो, आप चाहे Modi care में आप best का best बनना चाहते हो, it is very simple कि आपको mind baby game समझना होगा. Last paragraph I am showing, this is the last slide. आप यभी यहां सोच रहे हैं, तो आपका result यहां होगा. यह frequency है, this entire universe is frequency, infinite number of frequency. और आप यहां सोच रहे हैं, जो भी इसका चलते result यहां है, आज की सोच. आपको जाना यहां है, this उपर, यह जो line दिख रही है. और यहां जाने के लिए आपको कहीं जाना नहीं पड़ेगा, आपको कहीं मेहनत नहीं करना पड़ेगा. आपको केवल अपनी थौट को यहां से उठा के यहां लाना है. That is called law of perpetual transmutation of energy. आप यहां पहले से दिमाग लगा दीजे की मुझे यह, इसको कहते हैं conscious awareness. अचा आप ज़रे एक चीज मुझे बताइए, हमको A, B, C, D आता नहीं था, तो कैसे आगे हैं भाई? लाख रटते रहें नहीं समझ में आया, जब तक हमारी awareness नहीं, ओ, A for apple, ओ, आगया मा, apple जैसा यह, yes, awareness, रटने से नहीं आया, conscious awareness से आया, हमको 1 to 100 तक नहीं आता था, हमने लिखना सीख लिया, बोलना सीख लिया, कैसे आया, conscious awareness से आया, हमने 5,000 रुपे का sale किया था पिछले महीने, तो वो मेरी 5,000 की conscious awareness थी, अब अगर इस महीने में 50,000 की sale करना चाहता हूँ, तो मुझे इस awareness को छोड़ना पड़ेगा, और यहां की awareness पे आना पड़ेगा, I have to shift my awareness to 50,000, और बोलना पड़ेगा, yes, I know that I can achieve this 50,000, आप देखेंगे, ये तीर बता रही है कि आपकी awareness but the moment your awareness has started increasing, your sales will start increasing, it is not related to your hard work, it is not related to your kismat, it is not related to God's mercy, no, it is only related to human awareness, conscious awareness, कि मुझे क्यों चाहिए ये 5,000,000 रुपे है, आपको जबाब देना पड़ेगा, why you want 5,000,000 रुपी sales, and if you don't have answer, you will not get the sales, अगर 5,000,000 रुपे sale करना है, तो आपको answer देना हो पड़ेगा, क्योंकि मेरे को 5,000,000 रुपे का मकान खरीदना है, 5,000,000 रुपे का मकान खरीदना है, 5,000,000 रुपे बच्चे की fees देनी है, 5,000,000 रुपे का ये काम करना है, अगर आपने reason नहीं दिया, तो you will not get it, 5,000,000 रुपे दारुपी ने के लिए नहीं मिलेगा, 5,000,000 रुपे मस्ती करने के लिए नहीं मिलेगा, because money is also energy, and energy का balance create होता है, ऐसा नहीं कि आपको ऐसे ही lottery दे देगा, और अगर lottery दे देगा, तो वो छीन भी लेगा, इसलिए कि balance missing है, इसलिए हमें हमें साथ ध्यान रखना है, कि balance is the key of universe, आज यहां तूफान आया, तो आप देखेंगे क्या हो सकता है दूसरे दिन, आपको मालूम, जब बहुत युद्ध होता है, बहुत लोग मारे जाते हैं, तो देखिएगा, उसमें लड़कों का production, यानि बच्चों का production बढ़ जाता है, वह लड़कियां नहीं प को बताना पड़ेगा कि 5 लाग तो दूँगा तुझे, इसके बदले में तू मुझे क्या देगा, आप जरा normal communication कीजिए, मैं पापा के पास जाता था पैसा मांगने, तो पापा बोलते थे, अच्छा ये 10 रुपे तुम क्यूं मांग रहे हो, क्या क्या करोगे, तो मैं बोल तो ट्राइंग तो कन्वींस यू, तुझे जितना चाहिए, ले ले, रीजन बता दे मुझे, अगर आपने रीजन नहीं बताया, तो लिख लीजिए, नहीं मिलेगा, चाहे आप कितना भी जूतियां चटका ले, चाहे कितना भी कुछ कर ले, यू आर नाट गोइं तो और एक तारिक को चाहिए, तीस तारिक को चाहिए, ना तो एक तारिक को decide कर लो, कि इस महीने मुझे इतना चाहिए, उके, उसके बाद बोलो, देड़ डाल दिया, अब उसके बाद रीजन डालो, अगर यह मैं तुझे दे दूँगा, तो तुम क्या चीत छोड़ोगे, तो फिर बैलेंस करेंट होगा हाउगें यूड़ेट बैलेंस नहीं कर सकते फिर उसके बाद क्या चाहिए उसके बाद ईश्वर बोलता है हमारे पापा बोलते थे अच्छा यह तुस रहा करने के लिए तू कैसे करेगा जरब बता मुझे तो बहुत है पापा यह वाला पहले कितना चाहिए क्यों चाहिए और जो चाहिए उसके बदले में आप क्या दीजिएगा और आप को प्लाइन और आप प्लाइन जब करें तो मुझे एक कहानी याद आगई एक insurance में आपने नाम सुना होगा उस company का नाम सुना होगा American insurance company जो बाद में Prudential company बन गई जो आज Prudential सबसे बड़ी company है पूरे दुनिया की insurance सेक्टर में उसके मालिक थे W Clement Stone जो Napoleon Hill के बहुत बड़े मित्र थे अब देखें क्या हुआ उनके office में एक लड़का था जो तीन महीने से salary ले रहा था एक भी sale नहीं कर रहा था insurance का W Clement Stone ने उसको नौकरी से नहीं निकाला उसको बुलाया अपने office को और उसको कहा Mr. my dear friend I don't understand you are taking salary you are taking this company is investing on you इतना पैसा company तरे उपर invest कर रही है but you are not thinking you are not aware about it yes sir I am aware but I don't know how to sell oh this is the problem बोले yes तो चलो एक दिन की training देते हैं he has started training training के बाद भी 15 दिन में कोई sale नहीं अब उन्होंने दूसरा method बनाया उसने कहा Mr. so and so I am giving you only 15 days time 15 दिन का मैं समय देता हो अगर तुने sale नहीं किया तो you are fired अब उसके बास 15 दिन समय था देखे यहां पर you should be very very particular about it यह आपके काम आने वाला है this is going to help you in your पंद्रा दिन का time मिला उसने अपने office में जो लड़की थी जो marketing में उस लड़की को कहा कि पंद्रा दिन में तो अब जा नहीं है Clement Stone ने कह दिया इसका मतलब तो अब उसके उपर कोई है नहीं boss तो let me go for it let me try it कि क्या मैं जीत सकता हूँ now I will be willing to give 100% so that कि मैं अगली company में जाऊंगा तो कुछ मेरे पास तो buy data रहेगा ultimately what it is उसने कहा ऐसे customer का नाम दे जिसको कोई convert नहीं किया है give me the names जिसको दुनिया के सारे हमारी company के लोग गए और उनका sale नहीं कर पाए मैं वैसा customer का नाम चालता हूँ उस लड़की ने 24 गंटे के अंदर 12 customer का नाम लुखाते दिया 12 customer जिसको कोई महीं बेच पाया insurance उसका नाम आप देखें उसने 3 दिन काम नहीं किया यानि 15 दिन में तीन दिन वो चुपचाप घर बेढ़ गया और उसने क्या किया मालू एक एक लड़क के आदमी का नाम अपने हाथ से लिखा और क्या बोला Mr. A, B, C, you are going to buy 5 lakhs of insurance from me by this date पाच बार बोला एक कस्टमर को आख बन करके Mr. A, B, C, I know that you are going to buy this insurance from me by this date Mr. A, B, C, Mr. X, Y, Z, I know that you are going to buy this much of insurance from me by this date उसने ये पहले तीन दिन प्रैक्टिस की जिसको कहते हैं आटो सजेशन मालजी में कहते हैं साइकॉलजी में कहते हैं आटो सजेशन अपने आपको पहले convince और उसके बाद उसने फोन लगाया पहले दिन उसने बारा में से तीन कस्टमर को convert कर दिया आफिस जब चेक गया तो everything has become अरे ये क्या हो गया ये तो आदमी इतना difficult था कि किसी को अपने चेंबर में घुसने नहीं देता था उसने का मैं चेंबर में गया ही नहीं मैंने तो फोन पर convert कर दिया सब लोग अस्टर चेके डवलू किलमेंट स्टोन के पास कहानी गई he was very happy because he was knowing कि ये आदमी कहीं छुपा हुआ है इसके बास talent है उसके बाद दूसरे दिन उसने चार convert की उस चारों को पहले बीस बार बोला Mr. ABC I know that you are going to buy my insurance from me by this date एक customer 11 customer convert हो गया अब दो दिन बचे थे एक customer convert नहीं हुआ पंदरह दिन से लगातार उसके office में जा रहा था but he was not getting confirmed last दिन महीने का अंतिम दिन था उस दिन उस customer ने क्या कहा उसको उसको कहा तुम अपना समय क्यों बरबाद करते हो तुम्हें मालुमें मैं नहीं खरीदूँगा तुम्हारे boss से भी नहीं खरीदा तुम्हारी company से नहीं खरीदूँगा I you know तुम अपना समय क्यों बरबाद कर रहे हो मैं जानना चाहता हूँ पता है इस आदमी ने क्या जवाब दिया इस आदमी ने कहा मैं आपको insurance बेचने थोड़ी आता हूं sir मैं Napoleon Hill की किताब पढ़ रहा हूं think and grow rich और उसमें एक word है patience and perseverance मैं बस उसी की practice कर रहा था कि business में patience क्या होता है और perseverance क्या होता है sir मैंने आज part पढ़ लिया now I know कि what is patience पता है उस आदमी ने क्या कहा खड़ा होके उस आदमी ने कहा मैंने भी तुमसे एक बात सीख लिए कि कोई भी sale कैसे किया जाता है किसी आदमी को convert कैसे किया जाता है कि आदमी से कैसे कहा जाता है कि भाई मैं कुछ नहीं मांगता हो तुमसे लेकिन तुम मुझे sale दे तो तुम्हारी body language से केवल पता चल जाता है मैं तुम्हें कितना का insurance चाहिए उसने सबसे लंबा check लिखा उसने अपना blank check निकाला और उसको कहा जितना तुझे भरना है इसमें भर ले उसने का sorry sir I am not the owner of your life I am not knowing की what is in your bank so please वहाँ इमांदारी दिखाई और उसने जो amount सोच के रखा था उससे पांच लाख ज्यादा का sale उसने किया and ultimately he was the superstar of that company मतलब यह कहना चाहता हूँ कि जब वो यहाँ सोच रहा था तो fired हो गया इस wavelength पे था frequency पे जैसे उसने यहां सोचना सुरू किया जैसे उसकी awareness अहां आई वह ऐसे सारी चीज बदल गई result changed तो Modi care में जो product है या फिर जिस company में आप काम करते हैं आपको अपने awareness को बदलना है अपने concept को बदलना है आपको as a person नहीं बदलना आपको यहां से बदलना है that's very simple and I know that you can do it by challenging yourself by understanding this this in universe's vibration मैं हर week में साथ दिन की training देता हूँ personal victory master class मैंने अभी 11 घंटे का काम एक घंटे में किया है तो naturally यह केवल briefing हो सकती है आपके घर में मैं students का बैच चलाता हूँ मैं professionals का बैच चलाता हूँ अभी चुकी online सारी चीज़ें चल रही है those who are willing to attend my class they can enroll बहुत nominal fees मैं लेता हूँ 499 रुपे साथ दिन की class है और उसमें थे 500-600 रुपे की चीज मैं मुफ्ट में देता हूँ I think my study materials everything is goes free of cost मैं यह इसलिए करता हूँ कि मैं अपने आपको अपडेट रखो और जो मैं जानता हूँ वो लोगों को बताता चलो इसलिए मैं एक और request करूँगा आपसे मेरी YouTube पे बहुत सारी चीज़े मैं रोज डालता हूँ two minutes you can subscribe my channel and those who are interested to join आपके बच्चे हो आपके professionals हो जो भी परिशान हो रहे हैं जिनको बहुत सारी चीज़े नहीं मिल रही हैं you can join my telephone number you can write it 8076 you can write my telephone number 8076-320-818 that is my number आप ले सकते हैं Manjais जी से number that is possible so thank you again Manjais जी आपने मुझे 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 दिया पता नहीं कैसा लगा I don't know I will wait for your feedback कि ये आपके लाइक था या नहीं था I was not prepared जो भी मेरे पास आया मैंने किया so thank you and God bless you बहुत बहुत दान्यवाद सर और आज जो भी टॉपिक आज ने आपने डिसकस किया इन सभी का जो फाइनल आउटकम था सर चाहे वो लॉफ एट्रेक्शन हो चाहे विचारों की ताकत हो चाहे माइंड और बॉडी गेम हो हम लोग के बल इसके मतलब मतलब result को केबल हम लोग जानते थे और कई बार क्या होता है law of attraction काम करता है नहीं करता है कभी मन में doubt आता था चुकि उसके behind जो logic था उस logic को हम लोग नहीं जानते थे और आज सर आपने सभी चीज़ों को logic science spirituality हर चीज़ के साथ connect करके एक belief system को strong किया और आज सर रियली जितने भी लोग आज हमारे साथ थे इस session में वो सभी लोग आज रात सो तो नहीं पाएंगे और चुकि मैं महसूस कर रहा हूँ मैं जब आपकी बातों को सुनना आता सर तो मैं अपनी गलतियों को समझ रहा था कि मुझसे कहां पे गलती हुई कहां पे चुक हुई आज जहां पर ह सर उससे बहुत आगे हो सकता था लेकिन अपनी विचारों को कंट्रोल करने माइंड और बॉडी गेम को समझने में समय लगा आपको भरोशा दिलाता हूं सर कि आपकी इस session से बहुत सारे लोगों की जिंदेगी बदलेगी और मैं तो पूरी तरह से आपके प्रोग्राम को इकडम देखता रहा सारे लोग इसी तरीके से थे नहीं देख भी नहीं पाया कि कौन-कौन लोग साथ में हैं तो नीतीन सर संजीत जी परशना जी कोई लोग है क्या मैरा साथ दे सकते हैं अब जानते बेख़ नितीन सर थोड़ा सा देखिये अपने कोई एंड है तो थोड़ा सा उनको अनका फेट वैकल रहेंगे सर इस है पूपी उत्तम सर है क्या यस सर नितिन जी बोल रहे है नितिन जी बोल रहे है अलो मनुकूल सर आप स्लाइड से तो स्लाइड हटालेते हैं जी जी हां सर अलो मंजेश जी नमस्कार आज आपने सर जी को ले करके आये हैं यह तो हम लोग की आखें खुल गई हम लोग करते थे यह तो जानते थे कि तो हम लोग समझे नहीं पाते हैं दो किर दो केरेंदेकि गएंदर कृण्सेंट्यों हुआख क dolो जाना कई विफ् legit बैत थे अज्डुकर सहथे यह हं जी जाना वे जाना कैया है पाते हैं जो भी चीज़े बताई है जो भी स्टाइड मैंने कई तो जो मैं करीब आवश्टर के चालीज में उती हुई तो जितना मैंने सुना है वो तो मैं समझ ही नहीं सकता कि सर्जी तो आप खोच करके कहां चलाए सर्जी तो बहुती चीज़ें बताई हैं लोगों को कि अगर इसको हम लोग करेंगे तो हर चेत्र में आगे निकाल जै कोई निक्तर अउनिटने लोगों को सौ लोगों को और हमारे यहृष्जी सिंग साहब है हमारे वीच में असोग पंजावी डक्टर मेजर असोग पंजावी जी लिए है तो आप उन्से प्टेक दे सकते हैं पर मैं तो धन्य हूँ और सर जी बहुत बहुत थाइंग और मेरा प्रणाम सर जी को ले जो कुछ में सब इनी का देन सर था आउसरे हमारे सात में इध्यारी कंपणी के टॉप टाइटल पर है और वो डिली जी सर आप संपा रहें तो सर तोब थोड़ा सब चाहेंगे आगी प्रोग्राम क इंडी च्डेon ग्रेट जो प्रोग्राम था मनुकूल जी का एक्सेलेंट जैसे कहते हैं सुपर टूपर एक्दम प्रोग्राम था तो कि मैंने भी बहुत साल पहले डेल कार्णेगी जी की क्लास चलती थी हमारे दिली में तो ऑशित गोश थे जो हमारे स्वामी वेवेकनन जी के डिसाइपल की थे और वह चलाते थे कोर्स वह टेंड किया था मैंने बहुत अच्छी इंस्पिरेशनल मॉटिवेशनल क्लासिटेंड की हैं बट आपका मनुकूल जी का तो डिफेरेंट स्टाइल था बहुत ही कि युनिक था और बहुत अच्छा लगा क्योंकि एप्लाइड नॉलिज और स्ट्रक्चर से उनने जैसे बताया स्पिरिच्वल इंटेलेक्ट्वल और फिजिकल और बहुत ही डिफरेंट अप्रोच थी और फाइनल कंक्लूजिन जब उनने हमारे जो बेस्ट है नेपोलियन हिल की और जो रॉक फेलर इनके एक्जामपल के साथ में शेर किया तो ब फूरिघ थी तरीके से हम को ब्लेटवते रहें एंक यू बर्ड़ीन मोज्जी थैंक यू हमारे मनकूल जी का Campaign कर जोति हमारे जो नजदीक की हमारे सबसे अज़िक के जो अरावाणि के रहने है पिस्टारेश Karl मूझ के बीच में है सबसे पहले तो सर को बहुत बहुत धन्यवाद बहुत ही गजब का सिसंथा और मैं सारी चीज नोट डाउन कर रहा था जिसे सुरुवात ने बुले कि मां तो दो पटसेंट लोग सोचते हैं या सेलफ कंसेप्ट के उपर में जो उन्होंने बात की कि एक औरडिनरी सेलफ कंसेप्ट होता है या फिर नॉलेज इस पावर मैं सारी चीज नोट डाउन कर रहा था और सब चीज जो भी है कि हम जो भी सोचते हैं और जो भी बोलते हैं और जो महसूस करते हैं उस चीज को प्राप कर सकते हैं नेपोलियन हिल की जो बात उन्होंने बताई कि मनुश्का मस्तिक से सोच सकता है और उस चीज़ को इच्फीव कर सकता है और हर चीज इनरजी है हर चीज के बारे में जो उन्होंने बताया और कलपना के बारे में बताया हम लोग वह फैटेक्षन और आगारा का या पावर ओफ सपॉंसेश माइन बहुत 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 थनेवाब सब्सक्राइब और गोपाल जी है क्या प्रदीप जी तक कर लगता है प्रदीप जी के लिए तरको बहुत धन्यवाद इतनी अच्छी तरीक्या से बताए और सबसे ज्यादा अच्छा तो वही सब सब्सक्राइब करें इतना कुछ और वह सारे हमारे माइं से रिलेट करता है तो बहुत बहुत धन्यवाद इतनी अच्छे तरीके से आज च्रेनिंग हुआ मैं तो वीडियो आफ करके एक तम सुन रहा था और यूटूब पर भी आप फॉलो करेंगे और अपने बच्छों को भी तरका तेशन दिखाया करेंगे और तब दिली बहुत अजल्द जो होगी सर क्योंकि इस लॉक्टाउन में आपने माइंड को बहुत बड़ा रिप और लोग तो बहुत सारे हैं सर फिड़वेक देने के लिए समय की अपनी होती है तो मैं ये बताना चाहूंगा कि मनुकूल सर का नंबर अगर आपको चाहिए तो आप हमसे संपर करें मैं आपको नंबर कराऊंगा और मेरी ये आपने से जो लोग करते हैं मतलब आपको लग स्टरिंग क्लास जो आपकी होती है हम चाहते हैं लोगों का सेलेक्शन करने के बाद एक इतों को कर सकते हैं मैं उनका नंबर दे दूँगा और बच्चों की काउंसलिंग की जहां तक बात है तो मैं सबसे ज़्यादा इंस्पाइर हुआ था लोग डाउन में बच्चों को स साही साही से नहीं हो रही थी और सरका जब कांसलिंग क्लास हुआ और ये पास्टिन की क्लास बच्चों की कार दो नहीं है तो मुद्मधिकर मॉर्निंग शर्डेट कासे संदा कर दो है तो मुद्मधिकर मॉर्निंग सर्ड़ आज तक कर सकते बात्रिंग को नहीं है प्रोड़ आज तक को नहीं हो तो मुद्मधिकर मॉर्निंग से तक कर दो है तो टो टो टोर तो